सिरदर्द सबसे कॉमन बीमारियों में से एक है। बहुत से लोग तो सिरदर्द को बीमारी समझते भी नहीं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये समस्या सभी लोगों को कभी ना कभी होती है और वो headache के लिए कोई इलाज करवाते नहीं। वैसे headache कई रीजन से हो सकता है, जैसे कि स्ट्रेस, एलर्जी, बीपी हाई या लो होना। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एसिडिटी की वजह से भी सिर में दर्द की दिक्कत हो जाती है? जब पेट में बहुत ज़्यादा एसिड बनने लग जाए तो इसकी वजह से सर दर्द होने लगता है। इसे gastric headache कहते हैं और ये दिक्कत अपच या बदहज़मी की वजह से हो सकती है। सही तरीके से पाचन ना हो तो पेट में गैस बनने लगती है, जिसकी वजह से सिर में एक तरफ दर्द होने लगता है। कई रिसर्च में तो ये भी बात सामने आई है कि जिन लोगों को बार बार सिर दर्द की समस्या होती है उनमें पेट और पाचन से जुड़ी गंभीर बीमारियों का खतरा रहता है। खासकर पेट में Ulcer या पेप्टिक अल्सर जैसी गंभीर बीमारी हो सकती है। तो ऐसे में अगर आपको सिर दर्द हो रहा हो और आपको एसिडिटी की दिक्कत हो तो उससे छुटकारा पाने के लिए आप कुछ घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल करें, जैसे कि आधा ग्लास छाछ में एक चम्मच धनिया का जूस मिलाकर पीने से सिर दर्द और एसिडिटी दोनों से राहत मिलती है। 8 से 10 तुलसी का पत्ता चबाएं, इससे भी सर दर्द और एसिडिटी की समस्या दूर हो जाती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए Boldsky को सब्सक्राइब करना न भूलें।